Odisha public service commission के द्वारा पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसी आई हुई है। ये ग्रुप बी पोस्ट है और ये 31 जनवरी से ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। आइए हम सब्जेक्ट आपको दिखाते हैं। एंथ्रोपोलॉजी में 5 सीट है, बॉटनी में 50 सीट है, कॉमर्स में 48 है, केमिस्ट्री में 69 है, एजुकेशन में 28 है, इंग्लिश में 193 है। टोटल 23 सब्जेक्ट हैं और 23 सब्जेक्ट के लिए टोटल 1375 पद निकाले गए हैं, जिसमें 461 वुमन के लिए हैं, 53 पोस्ट जो है वो रिजर्व किए गए हैं दिव्यांग के लिए, अर्थात 40%। 41 पोस्ट एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व करके रखे हुए हैं और 14 पोस्ट स्पोर्ट्स पर्सन के लिए। आगे बढ़ते हैं। जो एज लिमिट है वो कम से कम 21 वर्ष होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 38 वर्ष। क्वालिफिकेशन में मास्टर होना चाहिए, 50% से ऊपर होना चाहिए और बीएड होना चाहिए। यहाँ पर आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि बीएड कंपलसरी नहीं है, अर्थात जिनका बीएड नहीं है वो भी ये फॉर्म भर सकते हैं। जैसे यूपी में पीजीटी का एग्ज़ाम होता है तो बिना बीएड वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। तो ठीक उसी प्रकार Odisha PGT में भी ऐसा ही सिस्टम है, लेकिन इसकी कुछ शर्त है, आपको आगे बताते हैं। तो शर्त ये है कि बीएड क्वालिफिकेशन जो है वो botany, chemistry, English, economics, geography, history, Hindi, mathematics, Odia, physics, political science, Sanskrit and zoology, इन विषयों में होना, इन विषयों में बीएड मांगा है। इन 13 विषयों को छोड़कर बाकी में बीएड की कोई आवश्यकता नहीं है। जैसे अगर आप सोशियोलॉजी की बात करें तो सोशियोलॉजी के, के लिए आपको बीएड की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो पॉलिटिकल साइंस की बीएड ज़रूरत है। मेथड ऑफ सिलेक्शन जो है एमसीक्यू बेस्ड पेपर होगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा। इसमें 3 पेपर होंगे, पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 और पेपर एमसीक्यू बेस्ड होंगे। जो पेपर 1 होगा वो जनरल इंग्लिश के 50 मार्क्स के होंगे और जनरल नॉलेज 50 मार्क्स के होंगे, तो टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के हो जाएंगे। पेपर 1 2 घंटे का होगा। पेपर 2 जो है वो ऑप्शनल सब्जेक्ट है और पेपर 3 भी आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है। दोनों में 100-100 क्वेश्चन आएंगे 100 मार्क्स के, ठीक है। तो टोटल जो मार्क्स है 300 मार्क्स का तीनों पेपर होगा। तो तीनों पेपरों को मिला दिया जाए तो टोटल 300 मार्क्स हो जाते हैं। निगेटिव मार्किंग भी है, 1/4 है और तीनों पेपरों को मिलाकर 33% से ऊपर मार्क्स आने चाहिए। इंटरव्यू 30 नंबर का होगा, तो आप समझ सकते हैं कि 300 नंबर का रिटर्न हो गया और 30 नंबर का इंटरव्यू हो गया। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि इंटरव्यू में इतने ज़्यादा मार्क्स नहीं है, तो आप जितना अच्छा स्कोर करेंगे आपके चांस उतने ही सिलेक्शन के बढ़ जाएंगे। और नीचे आते हैं।
फॉर्म जो है opsc.gov.in पर आपको भरा जाएगा और इसी 31 जनवरी से ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और 2 मार्च 2024 तक इसकी लास्ट डेट है। तो फॉर्म भरने की जो वैलिडिटी है वो काफ़ी है, दो महीने है, आप दो महीने में कभी भी भर सकते हैं। तो ये रहा सिलेबस, ठीक है। जनरल इंग्लिश आएगा और 50 नंबर का जीके आएगा, 100 नंबर का पेपर वन हो गया। पेपर टू जो हो गया वो 100 मार्क्स का वो होगा, पेपर थ्री है वो भी 100 मार्क्स का होगा। तो पेपर वन में जो जनरल इंग्लिश और जीके है वो उसका सिलेबस दिया हुआ है। तो जनरल इंग्लिश में बस सिर्फ इतना लिखा है कि the question paper in general English will be ten plus two level का होगा, ठीक है। जनरल नॉलेज जो है वो 50 नंबर का होगा और जनरल नॉलेज में वही करेंट इवेंट जो जीके होता है नॉर्मली वही जीके आपसे भी पूछा जाएगा, तो समझ सकते हैं, बहुत बेसिक जीके रहेगी। अब आते हैं सब्जेक्ट पे, तो ये एंथ्रोपोलॉजी है, तो जिनका एंथ्रोपोलॉजी है वो देख सकते हैं कि क्या सिलेबस है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पेपर, ठीक है, तो बॉटनी का हो गया, ठीक उसी तरह बॉटनी का हो गया। बॉटनी का पेपर वन जिसमें यूनिट वाइज दिया हुआ है, पाँच यूनिट एक में दिया है और पाँच यूनिट दूसरे पेपर में दिया हुआ है। ठीक उसी तरह केमिस्ट्री का हो गया। तो ये सिलेबस हो गए, आप देख लीजिएगा, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, और आगे भी मैं आपको सारी जानकारी दूंगा।